Hey guys, Aman this side and welcome to my YouTube channel. तो आज हम जानेंगे कि फिबोनाची स्ट्रेटजी आखिर कैसे वर्क करती है और क्यों मैं इसे one of the best trading strategy मानता हूं। क्योंकि ऑप्शंस में जब आप ट्रेडिंग करते हो तो स्कैल्पिंग के लिए ये आपको बहुत ही अच्छे सपोर्ट्स एंड रेजिस्टेंस प्रोवाइड करके देती है, जो कि टेम्पोररी सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस होता है, बट फिर भी वो आपके लिए बहुत अच्छा वर्क करता है। तो स्कैल्पिंग के लिए फिबोनाची बहुत ही अच्छी एक ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी है। तो आज हम इसके बारे में ही जानेंगे। आपके बहुत सारे क्वेरीज एंड कमेंट्स आ रहे थे कि सर फिबोनाची स्ट्रेटजी को आप रिवील कीजिए, तो उसके लिए मैंने थर्सडे को, यानी कि जो एक्सपायरी था, ये रिसेंट एक्सपायरी थी ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च की, उस पर मैंने अपना फिबोनाची सेटअप लगाकर स्क्रीन रिकॉर्ड करी थी, जिसे मैं आज आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट करे चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हम आ चुके हैं मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पर और मैंने जो रिकॉर्डिंग स्टार्ट करी थी वो करी थी लगभग ग्यारह बजे के करीब। तो फिबोनाची के लिए जो सबसे मेन चीज़ आपको चाहिए वो एक होता है swing high and swing low. इसके बिना आप फिबोनाची सेटअप को अपने स्क्रीन पर प्लॉट ही नहीं कर पाओगे। तो ये swing high and swing low जो होना चाहिए वो एकदम रिसेंट का स्विंग हाई स्विंग लो होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप बहुत दिन पीछे का swing high and swing low capture कर रहे हो, वैसा नहीं। आपको जो recent swing high and swing lows मिलेंगे ये आपके लिए सबसे बेनिफिशियल रहेंगे फिबोनाची को लगाने के लिए। और ये बिल्कुल छोटे भी नहीं होने चाहिए। जैसे आप यहाँ पर देखो, मैं इसे प्ले करता हूँ, आप यहाँ पर देखो मार्केट यहाँ पर एक डाउन लगाती है, लो लगाती है यहाँ पर, और यहाँ पर एक लगाती है हाई। तो ये जो आपका स्विंग हाई से स्विंग लो हुआ ये लगभग 120 पॉइंट का हो रहा है, क्योंकि लो है मार्केट का 17,050 और हाई है मार्केट का 17,175 के अप्रॉक्स। तो 125 का आपका एक रेंज मिल रहा है। तो ये बहुत ही अच्छा रेंज है फिबोनाची सेटअप को लगाने के लिए। और फिर मैंने यहाँ से फिबोनाची को सेलेक्ट करा और अपने स्क्रीन पर मैं प्लॉट कर दूंगा। अब देखिए आपको जो है ये भी एक swing high and swing low ये भी आप एक रख सकते थे। ये जो है ये वाला स्विंग लो, इसे भी आप आपको अपनी सेटअप के लिए यूज कर सकते थे। बट फिर क्या होगा कि आपको रेंज बहुत ही छोटे मिलेंगे और छोटे रेंज मिलने से जो 38%, 50%, 61% होता है वो आपको बहुत ही कंजस्टेड हो जाएगा, बहुत ही छोटे गैप में होगा। तो आपको अच्छे से कॉल्स एंड जो ट्रेड के लिए अपॉर्चुनिटी होती है वो अच्छे से नहीं मिल पाएगी। इसलिए रेंज हल्का सा बड़ा रखे। जैसे ये निफ्टी का चार्ट है तो मैंने रेंज रखा है लगभग 125 पॉइंट का। आप 75 से 150 तक के पॉइंट का रेंज रख सकते हैं। और फिर जैसे ही आपका recent high recent low change होता जाएगा आप अपने फिबोनाची को भी चेंज करते जाइएगा। अब जैसे मैंने यहाँ पर फिबोनाची को सेटअप कर लिया, फिबोनाची का सेटअप मैंने जैसे यहाँ पर कर लिया, तो अब देखिए ये हो गया हमारा 100%। मार्केट नीचे से ऊपर गई है तो हम पहले नीचे से स्टार्ट करेंगे, नीचे हमारा 100% रहेगा और ऊपर रहेगा 0%। अगर मार्केट ऊपर से नीचे आती तो ऊपर हमारा 100% होता, नीचे होता 0%। अब देखिए ये बिना फिबोनाची का जो चार्ट है ऐसा दिख रहा है, आपको कुछ भी अच्छे से लेवल्स नहीं मिलेंगे। ये तो ब्लैक वाला और रेड वाला तो मेरा 50 का और 100 का मूविंग एवरेज है, ब्लैक वाला 50 का मूविंग एवरेज और रेड वाला 100 का मूविंग एवरेज। अब ये निफ्टी बैंक का चार्ट है, मैं अपने किसी भी चार्ट पर 50 एंड 100 को तो रखता हूं, तो इस पर भी मैंने अपना फिबोनाची ड्रॉ कर लिया।
अब देखिए फिबोनाची ड्रॉ करने से ये जो 100% से 0% मिला, अब ये तीन जो लाइंस हैं बीच के 38%, 50% और 60%, ये आपके लिए सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का काम करेगी। मार्केट अगर ऊपर से आ रही है तो ये आपके लिए सपोर्ट बनेगी और मार्केट अगर नीचे से जा रही है तो ये आपके लिए रेजिस्टेंस बनेगी। और पहला बार जब आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को टच करेगी वो अपॉर्चुनिटी सबसे अच्छी होती है। जैसे यहाँ पर देखिए निफ्टी बैंक में, यहाँ पर आ, मैं पॉज करता हूँ, आप यहाँ पर देखिए निफ्टी बैंक ऊपर से आई और 38% पर जैसे टच करा तो यहाँ पर मार्केट ने हल्का सा सपोर्ट लिया और यहाँ से मार्केट थोड़ी सी ऊपर गई। ये जो अपॉर्चुनिटी होती है ये स्कैल्पर्स कैच करते हैं, क्योंकि ये पहली बार आ रही है 38% के पास, तो ज़्यादा चांसेस हैं 100 में से आप पकड़ लो 80 से 85% चांसेस हैं कि मार्केट यहाँ से एक बार रिटेस्ट ऊपर की तरफ करेगी ही, मार्केट रिवर्स लेगी ही यहाँ से। इसलिए स्कैल्पर्स जो है यहाँ पर अपनी एंट्री बनाते हैं, छोटा सा स्टॉप लॉस रखते हैं, मैक्सिमम 50 पॉइंट तक, 50% तक का स्टॉप लॉस रखेंगे और फिर वन इज टू वन के रिस्क रिवॉर्ड रेशियो के अकॉर्डिंग ही अपना प्रॉफिट बुक कर लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ से मार्केट अच्छी सी रिटेस्ट की और ये जो बैंक निफ्टी का चार्ट है, आपको यहाँ पर कैंडल्स छोटे लग रहे होंगे पर इतने में ही आपको लगभग वो 30 से 40 रुपीज़ देकर यहाँ पर स्ट्राइक प्राइस पर 30 से 40 रुपीज़ देकर मार्केट जाएगी इतने ही पॉइंट में आपको। अब फिर जब सेकंड बार मार्केट 31% या 30%, 38% के पास आएगी, 38% के पास सेकंड बार आएगी, तो वो उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं रहेगा जितना पहला वाला था, क्योंकि मार्केट तुरंत आ रही है 31%, 38% के पास, तो शायद इसे ब्रेक कर सकती है। इसलिए जो फर्स्ट अपॉर्चुनिटी रहती है, फर्स्ट बार जो टेस्ट करने आती है, टच करने आती है 38% को या 50% को या 61% को, वो अपॉर्चुनिटी सबसे अच्छी होती है ट्रेड में एंट्री करने के लिए। फिर सेकंड बार आ रही है तो आप छोटे क्वांटिटी के साथ एंट्री कर सकते हो, और थर्ड बार आ रही है तो उससे भी छोटे, या फिर आप थर्ड बार में तो एंट्री ना ही करो, वो बेस्ट रहेगा, क्योंकि वहां पर आप ट्रैप हो सकते हो। अब हम देखते हैं आगे मार्केट ने क्या करा। मार्केट सेकंड बार फिर से आ रही है 38% के पास। मैं हल्का सा फॉरवर्ड करता हूं यहाँ पर, आ, आप देखो 38% के पास मार्केट आई एंड 38% के पास मार्केट आई, 38% को टच कर रही है। अब ये सिनेरियो एक और क्यों अच्छा है, क्योंकि 38% के ठीक नीचे 50% और 100% का मूविंग एवरेज है, तो, तो तीन तीन हमारे पास यहाँ पर सपोर्ट है। अब देखो यहाँ पर आप कॉल का प्राइस देखो 239 चल रहा है, तो 39,800 का कॉल है वो 239.40 के आसपास चल रहा है। और यहाँ पर अगर आप कॉल बाय करते हो तो देखो कैसा आपको बेनिफिट मिलेगा, आप यहाँ पर देख सकते हो। मैं यहाँ पर भी फिबोनाची को थोड़ा सा एडजस्ट कर ले रहा था, ये कल का ही फिबोनाची इस पर लगा हुआ था, उसे भी मैं एडजस्ट कर लेता हूँ। आप यहाँ पर कॉल की प्राइसिंग देखो, जो 240 चल रहा था वो 256, 251, 52, 54 ऐसे चल रहा है अभी। तो आपको 14 रुपीज़ का यहाँ पर बेनिफिट मिल गया। स्कैल्पर्स यही जो छोटे-छोटे प्रॉफिट होते हैं इसी को कैच करते हैं, वो बड़ी क्वांटिटी के साथ आते हैं और छोटे प्रॉफिट कैच करते हैं। आप देखो 255, 56 हो गया, इतना सेकेंड बार के रिटेस्ट के लिए इतना प्रॉफिट काफ़ी है स्कैल्पर्स के लिए। अब आप बताओ मार्केट कहीं से भी ऊपर जा सकती थी, बट वो 38% के पास से ही क्यों ऊपर गई? क्योंकि ये फिबोनाची का मैजिक है। फिबोनाची के जो लेवल्स होते हैं ये बहुत अच्छा वर्क करते हैं।
और उसके साथ ये जो पॉइंट था ये ज़्यादा बेनिफिशियल क्यों था हमारे लिए, क्योंकि ठीक नीचे इसके 50 का मूविंग एवरेज और 100 का मूविंग एवरेज था। मार्केट को तीन तीन सपोर्ट थे यहाँ पर, तीनों सपोर्ट को एक बार में ब्रेक कर दे ऐसे चांसेस तो मुझे लगता है कि 10 में से 9 बार ऐसे चांसेस को मार्केट कभी ये फेल नहीं करेगी। वो 10 बार यहाँ पर सपोर्ट लेगी, 10 में से 9 बार यहाँ पर सपोर्ट लेगी, एक बार में वो शायद उसे ब्रेक करके नीचे चला जाए। और मैं यही सब पोजीशंस को, यही सब सिचुएशंस को कैप्चर करता हूँ, क्योंकि मार्केट जो है आपको एक मौका देगी स्कैल्पिंग के लिए, फिर वो दोबारा रिटेस्ट करने आ रही है, आप छोटी क्वांटिटी से स्कैल्पिंग करें। अगर पहले बार आप 500 क्वांटिटी से स्कैल्पिंग कर रहे हो, सेकंड बार आप 200 क्वांटिटी से स्कैल्पिंग करो, 100 से स्कैल्पिंग करो, थर्ड बार तो आप रिस्क लो ही ना। अब देखिए निफ्टी में जैसे मार्केट आ रही है, 100 के मूविंग एवरेज को पहले टच कर रही है, फिर 50 के मूविंग एवरेज को टच कर रही है, तो दो सपोर्ट तो उसको यहीं पर मिल रहा है, लेकिन वो 38% तक आ सकती है, तो मैं वेट करूंगा 38% तक के लिए। अब देखो मार्केट निफ्टी आई, वही 38% के पास निफ्टी आ रही है। अब एक चीज़ आपको माइंड में रखना होगा कि ये तो कोई पेन से ड्रॉ नहीं कर रहा है ना कि एकदम परफेक्ट जाएगा 0% तक, परफेक्ट आएगा 38% तक, वो परफेक्ट भी आता है हंड्रेड पर हंड्रेड में 80 बार वो परफेक्ट आएगा, पर एक दो पॉइंट के लिए आप वेट नहीं करोगे ना कि मार्केट को इसको टच करेगा तभी मैं यहाँ से बाय करूंगा, या इसको बिना टच करे एक दो पॉइंट ऊपर है तो मैं बाय नहीं कर रहा हूँ। एक दो पॉइंट के लिए आपको उतना सोचना नहीं है। देखिए मैंने यहाँ पर कॉल ऐड कर लिया, जिसका प्राइस चल रहा है 89 से 90 रुपीज़ चल रहा था इसका प्राइस। मैं बैक करके दिखाता हूँ आपको। ये देखो निफ्टी का मैंने कॉल ऐड करा 17,050 का, इसका प्राइस चल रहा है 90 रुपीज़ के आसपास। क्यों मैंने ऐड करा? क्योंकि मुझे उम्मीद थी कि 38% से मार्केट को एक ये मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा और मार्केट ऊपर की तरफ जाएगी, इसलिए मैंने कॉल ऐड करा। अब देखो आप 90 रुपीज़ उसका प्राइस चल रहा था। अब मैं थोड़ा सा फॉरवर्ड करता हूँ, देखो 93 हो गया उसका प्राइस, मार्केट ऊपर जा रही है, 94 हो गया। अब देखो एकदम परफेक्ट तो यहाँ पर नहीं हुआ, एक पॉइंट से दो पॉइंट से मार्केट रहेगी, तो आप यहाँ पर एंट्री बना सकते हो। आप दो पॉइंट का स्टॉप लॉस उतना तो नहीं सोचोगे, आप यहाँ से 50% तक का स्टॉप लॉस रखो, एंट्री बना लो। क्यों? क्योंकि मार्केट के ऊपर जाने के चांसेस हैं, तो एक दो पॉइंट के लिए आप उतना मत सोचो, आप अपनी एंट्री बना लो। अब देखो 90 पर मैंने एंट्री बनाई थी, मार्केट देखते जाना कैसे ऊपर जा रही है। अब मार्केट कहीं से भी घूम सकती थी, बट मार्केट ने उसी पोजीशन को क्यों सेलेक्ट करा? क्योंकि वहां पर 38% है, जो फिबोनाची का 38% जो अच्छा वर्क करके देती है, इसलिए मैं फिबोनाची पर इतना ट्रस्ट करता हूँ। ऐसे नहीं कि मैं कहीं भी बाई कर लूंगा और मार्केट ऊपर चली जाएगी, ऐसा बहुत कम चांसेस होते हैं। मार्केट को हमेशा सपोर्ट या रेजिस्टेंस पर ही बाय या सेल करना चाहिए। ये तो हमारा जो ट्रेडिंग का सबसे सिंपल एंड बेसिक रूल होता है वो है। आप देखो 96 रुपीज़ चला गया 90 रुपीज़ से, अब मार्केट ऊपर ही जा रही है धीरे धीरे।
और देखो फिर मार्केट वहाँ से मैंने जब थोड़ी देर बाद पर स्क्रीन रिकॉर्ड ऑन करी, मार्केट देखो आप वहाँ से ऊपर ही जा रही है। वो जो 90 रुपीज़ पर हमने कॉल देखा था वो 102 रुपये चला गया। अब मार्केट ऊपर जाएगी, क्यों जाएगी? क्योंकि मार्केट को अच्छा सा सपोर्ट मिला है। 38% पर वो पहली बार आई है, निफ्टी जो हमारी है वो 38% पर पहली बार आई है, तो उसे वहाँ पर सपोर्ट मिलेगा, इसलिए वो उसने मार्केट को वहाँ से रिवर्स करा। देखिए 108 रुपये चला गया, 109 रुपये, लगभग 20 रुपये आपको यहाँ पर मिल गए। अब मार्केट कहाँ तक जा सकती है? तो मार्केट अपने 0% तक जा सकती है, लेकिन हम 0% तक वेट नहीं करेंगे। हमें स्कैल्पर्स, हमें छोटी सी क्वांटिटी, हमें बड़ी सी क्वांटिटी के साथ छोटा सा प्रॉफिट चाहिए होता है। मैं स्कैल्पिंग करता हूँ और फिबोनाची स्कैल्पिंग के लिए बेस्ट होती है। और फिबोनाची के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है? एक स्विंग लो, एक स्विंग हाई, जो परफेक्ट होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप कोई भी swing high swing low select कर लो, क्योंकि इसी के बेस पर आपका जो लेवल्स बनेगा 38% का, 50% का और 61% का, इसी के बेस पर बनेगा। वो थर्टी, एट, सॉरी, वो स्विंग लो और स्विंग हाई इसलिए आपका परफेक्ट होना चाहिए। और आपको हमेशा फर्स्ट बार जब रिजेक्शन ले या फर्स्ट बार जब सपोर्ट ले किसी भी लेवल पर 38, 50 या 61, तो ही आपको बाय या सेल पर फोकस करना है। यहाँ पर देखिए वो जो हमारा 90 रुपीज़ वाला था वो 109 रुपये यहाँ पर चला गया है। और चार्ट पर देखिए वो गया कहाँ तक है अभी, ये देखिए आप यहाँ तक मार्केट रिवर्स कर गई। हमने यहाँ पर करीब 38% पर बाय करा था और यहाँ पर मार्केट रिवर्स करी। अब मैंने यहाँ पर क्या नोटिस करा कि यहाँ पर एक डब्ल्यू पैटर्न बन रहा है। मैंने यहाँ पर देखा कि यहाँ पर मार्केट में एक डब्ल्यू पैटर्न बन रहा है। तो आपको ये सब चीज़ जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपके पास जानकारी रहेगी तो ही आप जो है अलग-अलग सेटअप से अलग-अलग जगह पर अपनी एंट्री बनाओगे। अब ज़रूरी नहीं ना आप एक ही सेटअप पर अपने आप को ये रखोगे, बेस रखोगे कि हम फिबोनाची पर ही सिर्फ ट्रेड लूँगा। अब जैसे मुझे यहाँ पर डब्लू दिखा तो मैंने डब्लू के लिए अपना सेटअप बना लिया कि मार्केट इस नेक लाइन को ऊपर की ओर ब्रेक करेगी, ये जो हमारा नेक लाइन बना इस नेक लाइन को ऊपर की ओर ब्रेक करेगी तो मैं अपनी एंट्री बना सकता हूँ। तो आपको अगर नॉलेज है तो आप अलग-अलग जगह पर अलग-अलग तरीके से एंट्री बनाकर पैसा कमा लोगे मार्केट से। लेकिन अगर आपको नॉलेज नहीं है तो आप एक सेटअप के ऊपर बेस्ड रहोगे, उसी में आपको या तो प्रॉफिट मिलेगा या लॉस मिलेगा और आप सेम लेवल पर ही रह जाओगे ट्रेडिंग में। अब देखो मार्केट में यहाँ पर ब्रेकआउट हुई, जो डब्लू पैटर्न था उसका ब्रेकआउट हुआ यहाँ पर मार्केट में। ये देखो डब्लू पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ, यहाँ पर हम अपनी एंट्री बना सकते हैं। क्यों? क्योंकि अगर हमारे पास नॉलेज है कि डब्लू पैटर्न पर हमें ट्रेड मिल सकता है तो हम अपनी एंट्री बनाएंगे। अब यहाँ पर देखो मार्केट में कितना प्राइस चल रहा है, 116 के अप्रॉक्स प्राइस चल रहा है उसी कॉल का। तो हम अगर यहाँ पर अपनी एंट्री बनाते हैं तो हम देखते हैं आगे क्या हो सकता है हमारे साथ। अब देखते हैं यहाँ पर मार्केट में एंट्री बनी, हम वेट करेंगे और मार्केट कहाँ तक जा सकती है, तो मार्केट 0% तक जा सकती है। यहाँ तक का हम अपना टारगेट एक सोच सकते हैं। और हमारा स्टॉप लॉस क्या रहेगा, ये जो यहाँ पर नीचे का एक सपोर्ट दिख रहा है हमें 100 का मूविंग एवरेज, ये हमारा रहेगा स्टॉप लॉस। तो लगभग ट्वेंटी रुपीज़, ट्वेंटी पॉइंट का हमारा स्टॉप लॉस है। मार्केट 176 पर चल रही है, 136 पर 100 मूविंग एवरेज है, 20 पॉइंट का हमारा स्टॉप लॉस है और लगभग लगभग 20 पॉइंट का ही हमारा टारगेट है। देखते हैं मार्केट क्या करके देती है हमें।
अब देखिए मार्केट यहाँ पर एक बनाई है ग्रेवस्टोन डोजी। अब बहुत से लोग यहाँ पर ये करेंगे कि ग्रेवस्टोन डोजी बना है, ये, ये तो एक बेरिश सिग्नल होता है, हमें नीचे की तरफ एंट्री बनानी चाहिए। लेकिन ग्रेवस्टोन डोजी के साथ जो सबसे मेन पॉइंट होता है वो बहुत लोग भूलेंगे, वो क्या है कि ग्रेवस्टोन डोजी जब किसी रेजिस्टेंस पर बनती है तो ही अपना काम करके देती है, तो ही वो वर्क करती है। तो यहाँ पर कोई रेजिस्टेंस आपको दिख रहा है? नहीं। रेजिस्टेंस कहाँ था? यहाँ पर, ये 0%, ये आज का स्विंग हाई था। अगर यहाँ पर बनती तो ये बहुत अच्छा वर्क करती थी, लेकिन उससे थोड़ा नीचे बनी है। और यही सब ट्रैप है जिसमें बिगनर्स फंसते हैं। वो सिर्फ ग्रेवस्टोन डोजी देखेंगे, अपनी एंट्री बनाएंगे। इसलिए मैंने यहाँ पर ये मार्क किया कि ग्रेवस्टोन डोजी है, इसे देखकर बहुत लोग एंट्री बनाएंगे और मार्केट सोचेंगे नीचे जाएगी, मार्केट ने इसे नीचे की तरफ ब्रेक करा, बहुत लोग एंट्री बनाएंगे और ट्रैप होंगे। लेकिन अगर आपके पास नॉलेज है, आप जानते हो कि ग्रेवस्टोन डोजी अगर किसी रेजिस्टेंस पर बनती है तो ही वर्क करती है, तो आप कभी एंट्री नहीं बनाओगे। इतना छोटा सा इसने गैप छोड़ा है, ये देखने में छोटा सा है, बट हमारे जो क्राइटेरिया था ग्रेवस्टोन डोजी का उसे तो ये फुलफिल करने से रोक रहा है, क्योंकि ये किसी रेजिस्टेंस पर बनी नहीं, और इसलिए मैंने एंट्री कभी नहीं मैं एंट्री उस पर कभी नहीं बनाऊंगा। और आप देखो एट the end वही हुआ, ग्रेवस्टोन डोजी ने सबको फंसाया, ग्रेवस्टोन डोजी नीचे की तरफ गई, जिसने भी एंट्री करी होगी उनका स्टॉप लॉस ग्रेवस्टोन डोजी खाकर जाएगा, क्योंकि वो रेजिस्टेंस पर बना ही नहीं, इसलिए वो ग्रेवस्टोन डोजी एक्चुअल में है ही नहीं, वो बस एक नॉर्मल सा डोजी कैंडल है, दैट्स इट. फिर देखो आगे क्या हुआ, मार्केट ने वही करा जैसा मैंने कहा था। मार्केट ने ग्रेवस्टोन डोजी को कोई भी रिस्पेक्ट नहीं करा क्योंकि वो रेजिस्टेंस पर बनी नहीं थी, मार्केट ऊपर ही जा रही है। जिसने भी अपनी यहाँ पर पोजीशंस बनाई होगी डब्ल्यू पैटर्न के ब्रेकआउट पर, वो सेफ होंगे क्योंकि उनका स्टॉप लॉस भी हिट नहीं हुआ, मार्केट रिवर्स हुई है, मार्केट ऊपर जा रही है, वो अपनी पोजीशंस के साथ बैठे रहेंगे। आप देख सकते हो मार्केट अच्छे से ऊपर जा रही है क्योंकि उसे 0% तक जाना है। और देखो वो कहाँ तक गई, ऑलमोस्ट 0% तक गई, 0% को टच करा और फिर वहाँ से रिट्रेस करी। अब मैंने यहाँ पर क्या करा, 17,250 का मैंने पुट ऐड कर लिया। अब उसके पीछे का लॉजिक क्या था वो मैं आपको बताता हूँ। मार्केट ने टच करा 0% को, हमारा मार्केट ने टच करा, जैसा मैंने कहा था यह हमारा तक टारगेट है, यहाँ पर हमने अपनी प्रॉफिट, अगर हमने एंट्री बनाई होती है हम अपनी प्रॉफिट बुक करेंगे और वहाँ पर हम एक पुट लेंगे। रीज़न क्या है? रीज़न सिंपल है, जिस तरह से ये सब लेवल्स हमारे लिए सपोर्ट का काम करेगी, अगर मार्केट ऊपर से आ रही है तो ये 0% हमारे लिए एक रेजिस्टेंस का काम करेगा, क्योंकि मार्केट यहाँ नीचे से जा रही है और फर्स्ट टाइम इसे टच करेगी। ये तो हमारा स्विंग हाई बनने के लिए एक, ये तो हमारा स्विंग हाई था ही, तो मार्केट सेकंड बार, फर्स्ट बार, सॉरी फर्स्ट बार जब मार्केट उसके पास जा रही है उससे रेजिस्टेंस लेने के उसके चांसेस हैं, इसलिए हम यहाँ पर एक पुट साइड एंट्री बना सकते हैं स्कैल्पिंग के लिए। लेकिन हाँ, हमेशा ये सब स्कैल्पिंग के लिए रहेगा। आप देखिए मार्केट ने उसी जगह से रिजेक्शन लिया और मार्केट नीचे आई।
अब यहाँ पर आप अपना जो है पोजीशंस कहाँ के लिए रख सकते हो, तो ये जो नेक लाइन था हमारा, ये एक अब सपोर्ट का काम कर सकता है, हम यहाँ तक के लिए अपनी पोजीशंस रख सकते हैं। या फिर अगर आप स्कैल्पर हो तो आप आपको बिलीव नहीं करोगे, इतना जो छोटा ये कैंडल आया है, जो ये चैन कैंडल इतना छोटा सा बना है, इसमें ही आपको लगभग चार से पाँच रुपीज़ मार्केट दे देगी। और अगर आप 200-300 क्वांटिटी के साथ कर रहे हो, अगर आप 500 क्वांटिटी के साथ कर रहे हो तो चार रुपीज़ आपके 2000 रुपये के बराबर होते हैं। तो आप स्कैल्पिंग वैसे ही होती है, आपको बड़ी क्वांटिटी लाना होगा और छोटा सा प्रॉफिट लेकर जाना होगा। अगर आप 100 क्वांटिटी के साथ भी कर रहे हो तो यहाँ पर आपको चार सौ रुपये लगभग मिल जाते, तो वो कम नहीं होता है एक छोटे स्कैल्पर के लिए। अब आप देखो मार्केट आगे क्या करती है, मार्केट उसी लेवल के आसपास तक आएगी। ये देखो मार्केट वहीं तक आ रही है, वहीं तक आई मार्केट, आपको अच्छा सा 10-12 रुपए का यहाँ भी प्रॉफिट देखने को मिलेगा। तो आपको बस लेवल्स जानने होंगे, कहाँ पर मुझे किधर एंट्री बनानी है, कहाँ पर मुझे कॉल साइड बैठना है, कहाँ पर मुझे पुट साइड बैठना है। अगर आप एग्जैक्ट एंट्री कर सकते हो तो आपका स्टॉप लॉस भी बहुत छोटा सा रहेगा और आपको प्रॉफिट भी बहुत अच्छा मिलेगा और आप दिन में बहुत बार ऐसे ट्रेड कर पाओगे। लेकिन हाँ, उसके लिए आपको एग्जैक्ट जो स्विंग हाई स्विंग लोज मिलने चाहिए, आप एग्जैक्ट उसमें फिबोनाची सेट कर पाओ है, सेट कर पाओगे तो ही ऐसा हो पाएगा। आपके लेवल्स अच्छे बनेंगे तो ही आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेगा, नहीं तो फिर आपके जो है लेवल्स अगर उल्टे पुल्टे हो जाएंगे तो आप अपनी एंट्री तो बना लोगे, लेकिन आपको जो है आप सही जगह पर एंट्री ले नहीं पाओगे, क्योंकि वो जो thirty eight percent sixty percent ये सब किसी काम के नहीं होंगे। अगर आपका स्विंग हाई और स्विंग लो आप अच्छे से पहचानना नहीं सीख पाओगे तो आप, आप कभी फिबोनाची अच्छे से लगा नहीं पाओगे और आपके जो है हमेशा स्टॉप लॉस ही हिट होंगे टारगेट के जगह। अब देखो आप मार्केट उसी लेवल पर आई और वहीं से रिटेस्ट कर रही है, वहीं से रिवर्स हो रही है। तो आप देखो कॉल चल रही है सेवेंटी रुपीज़ के आसपास, यही मैं यहाँ पर फोकस कर रहा हूँ कि कॉल जो चल रही है सेवेंटी रुपीज़ के आसपास चल रही है, वहाँ पर आप एंट्री बना सकते हो। एंट्री क्यों बना सकते हो? क्योंकि मार्केट इससे नीचे एक बार में नहीं जाएगी। मैंने यहाँ तक का ही टारगेट रखा था, तो ये हमारा सपोर्ट लेवल था। सपोर्ट लेवल पर आप अपने पुट साइड से एग्जिट करो, कॉल साइड एंट्री बनाओ। लेकिन इसे आप, आपको नॉलेज रहने पर ही होगा, आपको पहले प्रैक्टिस करना पड़ेगा बहुत दिन तक। इस पर आपको पेपर ट्रेडिंग करनी पड़ेगी, अपने लेवल्स को आपको देखना होगा कि मैं सही से लेवल्स पहचान पा रहा हूँ या नहीं, सही पर सही जगह पर मैं एंट्री ले पा रहा हूँ या नहीं, सही जगह पर मैं एग्जिट कर पा रहा हूँ या नहीं, सही जगह पर मैं स्विच कर पा रहा हूँ अपने पुट पोजीशन से कॉल पोजीशन में या कॉल पोजीशन से पुट पोजीशन में। ये सब पर आपको पहले प्रैक्टिस करना होगा, अपने हाथ को बैठाना होगा, हाथ सेट करना पड़ेगा। देखिए वो जो सेवेंटी रुपीज़ पर चल रही थी वो सेवेंटी सिक्स रुपीज़ चली गई, छः रुपये का प्रॉफिट आपको यहाँ भी देखने को मिल गया। अब अगर आप चार क्वांटिटी के साथ ही करते हो, दो सौ सॉरी दो सौ क्वांटिटी के साथ ही अगर आप करते हो तो आपको पाँच छः रुपीज़ अगर यहाँ मिल गए तो हज़ार रुपये आपके यहाँ पे बन गए बन गए ईजिली। तो ये बस सिर्फ प्रैक्टिस का कमाल है और कुछ नहीं। और देखो मार्केट ने यहाँ से जो सपोर्ट लिया तो उसके लिए रेजिस्टेंस कौन सा जगह है? रेजिस्टेंस ये जगह है, मार्केट यहाँ तक जा सकती है। तो अगर आप थोड़ी देर बैठना भी चाहते हो तो मार्केट को यहाँ तक बैठ जाओ और आपका और स्टॉप लॉस क्या रहेगा, यही 100 का मूविंग एवरेज जो इसके नीचे का पहला सपोर्ट है हमारा, ये हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। मार्केट से ब्रेक करती है, हम अपनी ट्रेड से एग्जिट कर देंगे। आपको यहाँ भी वन इस टू वन का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मिल रहा है, लेकिन टारगेट जो है हमेशा अपने हिसाब से लगाइए। मैं तो यही सजेस्ट करता हूँ, आपको जितने में प्रॉफिट में मिल रहा है, जो भी प्रॉफिट मिल रहा है, अगर आप उससे संतुष्ट हैं अपने टारगेट को बुक कीजिए एंड ट्रेड से एग्जिट कीजिए। अब आप देखिए मार्केट ने उसी जगह पर आकर सपोर्ट लिया जो हमारा नेकलाइन था, सपोर्ट से ऊपर गई और हमें प्रॉफिट देकर गई। दस रुपये के अप्रॉक्स यहाँ पर भी हमें प्रॉफिट देखने को मिला था। ये सेवेंटी रुपीज़ था, अभी सेवेंटी सेवन चल रहा है, मार्केट थोड़ी सी नीचे आ गई तब सेवेंटी सेवन चल रहा है, ये एट्टी, एटी वन तक तो गया ही था। तो फिबोनाची सेटअप में यही था कि आपको स्विंग हाई स्विंग लो को पहचानना है, उस पर अपने फिबोनाची सेटअप को प्लॉट करना है और जो फर्स्ट बार सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेगा उस पर आपको ज़्यादा अच्छे से फोकस करके एंट्री बनानी। पहले तो आप इसे प्रैक्टिस करो Live market में दो, एक दो मंथ तक के लिए इसे पहले प्रैक्टिस करो, अच्छे से स्विंग हाई स्विंग लो पहचानो, उस पर सेटअप बनाओ अपना फिबोनाची का, और फिर देखो कि आप कितने अच्छे एक्यूरेट, कितने अच्छे एक्यूरेसी के साथ अपना सेटअप बना पा रहे हो, कितनी अच्छे एक्यूरेसी के साथ आपका ये लेवल्स जो हैं 38%, 50% ये वर्क करते हैं। फिर टाइम टू टाइम जैसे ही नया स्विंग हाई या स्विंग लो बनता है, आप अपने फिबोनाची के सेटअप को चेंज करो, स्विंग लो को चेंज करो, स्विंग हाई को चेंज करो, और फिर देखो कि आप कितनी अच्छी एंट्री ले पा रहे हो, कितना प्रॉफिट गेन कर पा रहे हो, आपका स्टॉप लॉस कितना बार हिट हो रहा है। इन सब पर पहले आपको प्रैक्टिस करनी होगी, बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करनी होगी। देखिए मैं एक चीज़ हमेशा सिखाता हूँ कि अगर आप 10 दिन तक प्रैक्टिस करते हो फिर एक दिन ट्रेड करते हो तो आपको शायद अच्छे रिजल्ट नहीं मिलेंगे, लेकिन अगर आप 100 दिन तक प्रैक्टिस करते हो और फिर एक दिन ट्रेड करते हो तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं। तो प्रैक्टिस पर आप पहले फोकस करो, पैसे तो आपके पास हैं ही, आप कभी भी इन्वेस्ट कर सकते हो तो, लेकिन अगर आप बिना प्रैक्टिस के बिना सीखे इन्वेस्ट करोगे तो उसके डूबने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। अब पैसा आपका है, डिसीजन आपको लेना है कि आपको कितनी जल्दी पैसा कमाना है या कितनी अच्छे से सीख कर पैसा कमाना है। जल्दी का काम हमेशा आपको ज़्यादा रिस्क देगा, ज़्यादा लॉस देगा, इसलिए पहले सीखने पर फोकस करें। तो फिबोनाची सेटअप में यही था। अगर आपको कहीं पर कोई भी कंफ्यूजन था, कोई भी कंफ्यूजन रह गई हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज कीजिएगा। ऐसा शायद ही कोई मैसेज होता है जिसका मैं रिप्लाई नहीं देता हूँ। तो कोई भी कंफ्यूजन रही होगी, कोई भी क्वेरी रहेगी, मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज कीजिएगा। एंड हाँ, मेरा Telegram channel आप ज्वाइन कर सकते हो, आप देख सकते हो उस पर Live market में मैं ये सब चीज़ पोस्ट करते रहता हूँ, जिससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही ट्रेडिंग आइडियाज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अब अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए be positive, be profitable and trade करते रहिए।